आदरणीय श्री वेंकैया नायडू जी, सूचना एवं प्रसारण मंत्री भारत सरकार, आदरणीय कर्नल राज्यवर्धन राठौर जी, सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री भारत सरकार, आदरणीय श्री ए के बीर और श्री चित्रार्थ जी, हमारे विशिष्ट अतिथि, विभिन्न विद्यालयों से यहाँ आए हुए प्यारे बच्चों, मीडिया के मित्रों, मंत्रालय और डायरेक्टरेट ऑफ Film Festival के सभी सहयोगी, देवियों और सज्जनों, हमारा स्वतंत्रता दिवस हम सब के लिए एक अत्यंत हर्ष और गौरव का विषय है। सत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सर्वप्रथम मैं आप सबको अपनी ओर से, अपने मंत्रालय की ओर से, भारत सरकार की ओर से हार्दिक बधाई और अभिनंदन करता हूं। मैं ये भी निवेदन करता हूं कि हम स्वयं अपने आप को भी बधाई दें इस महान अवसर पर, और साथ ही प्रभु का भी धन्यवाद करें जिसने हम लोगों को इस स्वतंत्र देश की स्वतंत्र वायु में रहने, जीने का अवसर प्रदान किया है। और जब मैं ये कहता हूं तो मैं इस चीज़ को ध्यान में रखता हूं कि हम में से अधिकतर यहाँ पर वो लोग होंगे जो शायद पराधीनता के कष्ट को जिन्होंने अनुभव नहीं किया होगा। हम लोग आज़ाद हिंदुस्तान में पैदा हुए, आज़ाद हिंदुस्तान में बढ़े, और शायद इसलिए गुलामी का जो दर्द है उसे हम लोग अनुभव नहीं कर पाएंगे, कभी वास्तविक रूप में अनुभव नहीं कर पाएंगे। और मैं ये अपने माननीय प्रधानमंत्री जी, उनके सारे मंत्रिपरिषद के सहयोगी, हमारा जो राजनीतिक नेतृत्व है, उनकी सोच को, अभिवादन करना चाहूँगा जिन्होंने पहली बार इस स्वतंत्रता दिवस को केवल एक दिवस के रूप में ना मनाकर एक पर्व के रूप में मनाने का सोचा और सरकार के सभी मंत्रालय, सभी विभाग उन्हें ये निर्देश दिए गए कि हमारे, हमारी सारी जनता को और विशेष रूप से जो हमारे नौजवान हैं, हमारे बच्चे हैं, उन्हें इस पर्व का हिस्सा बनाया जाए। इस उद्घाटन समारोह में भारी मात्रा में हमारे बच्चे आसपास के विद्यालयों से आए हैं। मुझे अत्यंत हर्ष है ये देखकर। ये बच्चे हमारा भविष्य हैं। इन्हें स्वतंत्रता का मूल्य, स्वतंत्रता का महत्व वो पता होना चाहिए। आपने और मैंने, हमने सबने देखा है स्वतंत्रता दिवस के या गणतंत्र दिवस के अवसर पर रेडियो टीवी के ऊपर देशभक्ति के गाने या एक स्वतंत्रता दिवस का कार्यक्रम, उसमें देशभक्ति के गाने, उनको बजाकर हम समझते हैं हमारा कर्तव्य समाप्त हो गया। प्यारे बच्चों, ये तो हमारे कर्तव्य का प्रारंभ हुआ है। ये आज़ादी बहुत मेहनत से, बहुत बड़ी कीमत चुकाकर मिली है। हमारा कर्तव्य है हम इसको बनाए रखें, बचाए रखें और स्वतंत्र भारत को उन्नति के पथ पर ले जाएं। स्वतंत्रता दिवस का ये अवसर, जिसके लिए आज से भारत पर्व की शुरुआत हो रही है, ये एक अवसर है हम लोगों के लिए उन सभी अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों को, शहीदों को स्मरण करने का। बहुत हैं जिनका नाम लिया जाता है, जिनका नाम जाना जाता है, और उससे कई गुना ऐसे हैं जिनका नाम तक हम लोग नहीं जानते। हम प्रयत्न करें उनके बारे में हमें जानकारी मिले, उनके द्वारा दिए गए जो बलिदान हैं उनको हम याद करें और संकल्प करें कि आपका ये बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। स्वतंत्रता दिवस और भारत पर्व का जो मंत्र हम लोगों का है, आज़ादी 70 साल, याद करो कुर्बानी। ये कुर्बानी व्यर्थ नहीं जानी चाहिए। हमें हर क्षण, हर पल इस कुर्बानी को याद रखना है। वो सेनानी, वो स्वतंत्रता सेनानी, वो शहीद जिन्होंने अपने प्राण, अपना जीवन, अपना परिवार, सब कुछ स्वतंत्रता के इस यज्ञ में होम किया, उन्हें हम हर क्षण, हर पल याद रखें। किन भावनाओं के साथ, बिना किसी अपेक्षा के। उस समय किसे मालूम था हिंदुस्तान आज़ाद हो जाएगा, कब आज़ाद होगा।
लेकिन लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी, अपने परिवार होम किए। उनके प्रति हमारी सच्ची श्रद्धांजलि यही होगी, हम उन्हें याद भी करें और इस अवसर पर उनके सपनों का भारत बनाने का हम लोग संकल्प जो है उसे दोबारा दोहराएं। मैं माननीय मंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं, जिनके मार्गदर्शन में इस प्रकार के कार्यक्रमों की रूपरेखा बनी है। मंत्रालय की ओर से ये केवल एक कार्यक्रम देशभक्ति के फिल्मों के स्क्रीनिंग का ये प्रोग्राम, ये उत्सव जो है ये मनाया जा रहा है। एक वर्-, एक सप्ताह तक ये चलेगा। इसके बाद हमारा प्रयत्न रहेगा कि इसे दिल्ली से बाहर भी अन्य शहरों में भी इसको ले जाया जाए। राष्ट्रभक्ति की, राष्ट्र प्रेम की ये जो ज्योति है ये बंद भी नहीं होनी चाहिए, ये मध्यम भी नहीं होनी चाहिए। ये पूर्ण प्रखरता के साथ प्रत्येक देशवासी के हृदय में राष्ट्रभक्ति की ये ज्वाला जलती रहे। हम लोग अपनी ओर से पूरा प्रयत्न करेंगे। मैं माननीय मंत्री महोदय को आश्वासन देता हूँ, मंत्रालय और डायरेक्टरेट ऑफ Film Festival अपनी ओर से पूर्ण प्रयास इस चीज़ का करेगी। अंत में एक बार मैं पुनः माननीय मंत्री महोदय का यहाँ पधारने के लिए, माननीय राज्य मंत्री महोदय का यहाँ पधारने के लिए धन्यवाद करता हूँ। दो बहुत विशिष्ट फिल्म पर्सनालिटीज़, बड़ी eminent film personality Shri A K Bir ji और श्री चित्रार्थ जी हमारे बीच में आज मौजूद हैं। हमारे लिए बहुत गौरव की बात है। श्री ए के बीर गांधी फिल्म 30 वर्ष के बाद भी जिस फिल्म का नाम हमारे इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में लिया जाता है, उससे उसके सिनेमेटोग्राफर हैं श्री चित्रार्थ जी, नोटेड फिल्म डायरेक्टर हैं। शहीद उधम सिंह से संबंधित फिल्म के लिए इन्हें विशेष रूप से सम्मानित किया गया है। ये हमारे बीच में मौजूद हैं, मैं इनका धन्यवाद करता हूँ, ये समय निकाल कर यहाँ पधारे। आप सभी विशिष्ट अतिथियों का जो यहाँ पधारे हैं, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। और सर्वप्रथम और सर्वोच्च ये प्यारे बच्चे जो अपने विद्यालयों से आज समय निकाल कर यहाँ पर आए हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि केवल फिल्म नहीं देखेंगे, फिल्म के पीछे और फिल्म उत्सव के पीछे जो अंतर्निहित भावना है उसे ये प्रेरित होकर देश के प्रति प्रेम, देश के प्रति सम्मान, देश के प्रति निष्ठा को सारे जीवन भर अपने साथ लेकर ये जाएंगे। इन्हीं शुभ कामनाओं के साथ मैं पुनः आप सबका धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद।